हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं झारखंड की आज की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। धनबाद रेल मंडल के निचितपुर में बड़ा हादसा, हाईटेंशन तार की चपेट में आने से छह लोगों की मौत। हावड़ा नई दिल्ली रेल मार्ग पर सोमवार को धनबाद और गोमो स्टेशन के बीच निचितपुर तेतुलमारी रेल स्टेशन के बीच बड़ा हादसा हुआ है, जिसमें छह लोग जिंदा जल गए हैं। इस हादसे में करीब एक दर्जन से अधिक लोग झुलस गए हैं। बताया जाता है कि निश्चितपुर रेल फाटक के पास मजदूर पोल गाड़ रहे थे और उन्होंने शट डाउन नहीं लिया था। काम करने के दौरान पोल डगमगाकर पच्चीस हजार वोल्ट के ओवरहेड तार से छू गया, जिसके बाद करंट की चपेट में आने से मौके पर ही छह लोगों की मौत हो गई। एक दर्जन से अधिक लोग गंभीर रूप से झुलस गए हैं। हादसे में मारे गए सभी मजदूर रेल विकास निगम लिमिटेड के बताए जा रहे हैं। मृत मजदूर झारखंड के लातेहार, पलामू और उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद के रहने वाले थे। इस मामले में अब तक स्पष्ट जानकारी नहीं दी जा सकी है कि हादसा हुआ कैसे। घटना के बाद धनबाद गोमो रेल लाइन पर कुछ ट्रेनों के परिचालन को भी रोक दिया गया था, जिसे अब सामान्य कर दिया गया है। मौके पर पहुंचे रेलवे अधिकारी और रेलवे के डॉक्टर ने पुलिस की मौजूदगी में शवों को मौके से उठाकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मृतकों में गोविंद सिंह, श्यामदेव सिंह, सुरेश मिस्त्री, श्याम भुइयां, संजय राम व एक अन्य शामिल हैं। हादसा कतरास स्टेशन से लगभग एक किलोमीटर की दूरी पर स्थित झारखोर के पास हुआ है। आज 30 मई को झारखंड एकेडमिक काउंसिल कर सकता है इंटर, आर्ट्स और कॉमर्स का रिजल्ट जारी। इस साइट पर स्टूडेंट्स कर सकते हैं चेक। झारखंड एकेडमिक काउंसिल आज मंगलवार को इंटर के आर्ट्स और कॉमर्स स्ट्रीम का रिजल्ट जारी कर सकता है। अधिकारियों ने बताया है कि संभावना है कि मंगलवार को दोपहर दो बजे के बाद रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल के सचिव एम पी सिंह ने बताया है कि करीब ढाई लाख विद्यार्थियों का रिजल्ट घोषित किया जाना है। उम्मीद है कि मंगलवार को रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल के छात्र अपना रिजल्ट ऑनलाइन माध्यम से Jhar result dot N I C dot I N या Jac dot N I C dot I N पर जाकर अपना रिजल्ट देख सकते हैं। जैक के वेबसाइट पर रिजल्ट दोपहर दो बजे के बाद जारी किया जाएगा। बता दें कि तेईस मई को मैट्रिक और इंटर साइंस का परिणाम जारी किया गया था, जिसमें करीब नब्बे प्रतिशत छात्रों ने सफलता पाई थी। उसी प्रकार यह उम्मीद लगाई जा रही है कि कॉमर्स और आर्ट्स में भी झारखंड के छात्र बेहतर प्रदर्शन करेंगे। झारखंड में फिर बदला मौसम का मिजाज। मौसम विभाग ने जारी किया येलो अलर्ट। आज 30 और कल 31 मई को तेज बारिश और आंधी का खतरा। झारखंड में बदले मौसम के मिजाज ने थोड़ी राहत दी है, लेकिन तापमान में कोई खास असर नहीं पड़ा है। अब मौसम विभाग ने आज 30 और कल 31 मई को आंधी और बारिश की संभावना जाहिर की है। इसे लेकर अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। हालांकि कल भी कई जिलों में आंधी के साथ बारिश हुई, जबकि कई जिलों में बादल छाए रहे। झारखंड के मौसम का मिजाज पिछले सप्ताह से ही बदला हुआ है। राज्य के कई हिस्सों में तेज हवा और आंधी ने भारी नुकसान किया है। कई जिलों में जमकर बारिश भी हुई है। वहीं आज 30 और कल 31 मई को भी भारी बारिश की संभावना है। मौसम विभाग ने इसकी संभावना जाहिर करते हुए येलो अलर्ट जारी किया है। जिन जगहों पर सबसे ज्यादा खतरा है उनमें राज्य के उत्तर पूर्व का हिस्सा, शामिल हैं। इनमें देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज, दक्षिण भाग के पूर्वी व पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। इसके साथ ही राज्य के मध्य हिस्से जिनमें राजधानी रांची के साथ साथ बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ में जो है आंधी के साथ वज्रपात की संभावना जाहिर की गई है। इसके साथ ही हवा की रफ्तार भी 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती है। हालांकि 31 मई के बाद एक बार फिर से गर्मी जो लोगों को परेशान करेगी। तो ये दो दिनों के दौरान जो है झारखंड के कई जिलों में अच्छी बारिश होने की संभावना है। तो इस दौरान जो है सतर्क रहें, सावधान रहें और सुरक्षित रहें। रामगढ़ के स्कूल में लगी थी पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई की तस्वीर, मुखिया की आपत्ति के बाद हटाई गई। झारखंड की राजधानी रांची से सटे रामगढ़ जिले के एक स्कूल में पाकिस्तान की बेटी मलाला यूसुफजई की तस्वीर लगी थी। इस पर मुखिया ने आपत्ति की तो स्कूल के प्रिंसिपल ने उस तस्वीर को हटवा दिया। दरअसल रामगढ़ जिले के कुज्जू के डटमा मोड़ स्थित कुज्जू पब्लिक हाई स्कूल इस क्षेत्र का सबसे पुराना एवं चर्चित विद्यालय है। इसी स्कूल में मलाला यूसुफजई की तस्वीर लगा दी गई थी। इस पर विवाद खड़ा हो गया तो आखिरकार चार महीने बाद तस्वीर को स्कूल से हटाना पड़ा। स्कूल की शिक्षिका मनीष धवन ने बच्चों को प्रेरित करने के लिए 24 जनवरी को स्कूल के गेट के मुख्य द्वार पर पाकिस्तान में बेटियों की शिक्षा के आंदोलन का प्रतीक बन चुकी मलाला यूसुफजई की तस्वीर लगा दी गई। जब 17 मई को कुज्जू पश्चिमी पंचायत के मुखिया जय कुमार ओझा की नजर दीवार पर पड़ी तो उन्होंने इसका विरोध किया। मुखिया के पुरजोर विरोध के बाद तस्वीर को आखिरकार हटाना पड़ा। मुखिया ने कहा कि हमारे देश में सावित्रीबाई फूले, किरण बेदी, पूर्व राष्ट्रपति प्रतिभा देवी पाटिल, द्रौपदी मुर्मू जैसी कई महिलाएं हैं जो लोगों को प्रेरित करती है। उनकी तस्वीर ना लगाकर पाकिस्तान की एक लड़की की तस्वीर स्कूल में लगाना सरासर गलत है। विरोध के बाद स्कूल के प्रधानाध्यापक रविंद्र प्रसाद ने तुरंत तस्वीर को हटाने के आदेश दिए। गढ़वा में द्वार पूजा से पहले प्रेमी के साथ दुल्हन फरार, बाराती सराती में मारपीट। नगर उंटारी के नरही गांव में द्वार पूजा के पहले प्रेमी के साथ दुल्हन के फरार होने का मामला सामने आया है। इस मामले को लेकर बाराती व सराती पक्ष के बीच जमकर बवाल भी हुआ। बवाल बढ़ने के बाद मामला मारपीट तक पहुंच गई। इसी बीच लड़की पक्ष के कुछ प्रबुद्ध लोगों के प्रयास से दुल्हन की छोटी बहन से शादी कराने का प्रस्ताव लाया गया, लेकिन दुल्हन की छोटी बहन ने भी शादी करने से इनकार कर दिया। इसके बाद झमेला बढ़ता देख किसी ने इसकी सूचना पुलिस को दे दी। सूचना मिलने के बाद पहुंची पुलिस ने दोनों पक्षों को समझा बुझाकर किसी तरह से मामला शांत कराया। इसके बाद बिना दुल्हन लिए दूल्हा बारात वापस लेकर लौट गया। करंट लगने से छह मजदूरों की मौत मामला, धनबाद डीआरएम ने कहा घटना की सभी बिंदुओं पर जिला प्रशासन और रेलवे करेगी जांच। धनबाद गोमो रेलखंड के झारखोर रेलवे फाटक के पास काम करने के दौरान हाईटेंशन तार की चपेट में आने से छह ठेका मजदूर की मौत मामले में धनबाद रेल डीआरएम ने कहा है कि मामले में सख्ती से जांच होगी। प्रथम जांच जिला प्रशासन के पक्ष से राम कनाली ओपी करेगी। वहीं द्वितीय जांच का जिम्मा संबंधित आरपीएफ पोस्ट को दिया गया है। इन सभी जांच प्रक्रिया के बाद रेलवे की विभागीय टीम किसी नतीजे तक पहुंचेगी। घटना के संबंध में बताया जा रहा है कि सभी मृतक ठेका कर्मी थे। रेलवे ट्रैक से जुड़े बिजली के खंभे को गाड़ने के दौरान रेलवे के हाईटेंशन तार खंभे को छू जाने के कारण झुलसने से कार्य कर रहे सभी मजदूर की दर्दनाक मौत हो गई। घटना की सूचना के बाद धनबाद डीआरएम सहित कई रेलवे अधिकारी घटनास्थल पर पहुंचकर घटना की जांच में जुट गए। लातेहार पुलिस को मिली बड़ी सफलता, टीएसपीसी के छह उग्रवादी हथियार के साथ गिरफ्तार, भेजा गया जेल। लातेहार में प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन टीएसपीसी के छह उग्रवादियों को लातेहार पुलिस ने हथियार के साथ गिरफ्तार कर सोमवार को जेल भेज दिया गया। पुलिस ने गिरफ्तार उग्रवादियों के पास से दो लोडेड देसी पिस्टल, दो लोडेड देसी कट्टा, जिंदा कारतूस, चार मोबाइल फोन व एक मोटरसाइकिल बरामद किया गया है। एसपी अंजनी अंजन ने बताया है कि पुलिस को रविवार की रात्रि करीब साढ़े नौ बजे गुप्त सूचना मिली थी कि टीएसपीसी के पाँच से छह की संख्या में उग्रवादी मनिका थाना क्षेत्र के डोंकी, हेसातू, बरवही, तीन मुहान के पूरा पहाड़ी टेकरी पर बैठकर किसी बड़ी उग्रवादी घटना को अंजाम देने की योजना बना रहे हैं। सूचना सत्यापन के बाद एक टीम गठित कर छापेमारी की गई, जिसमें सभी छह उग्रवादियों को गिरफ्तार किया गया। उन्होंने आगे बताया है कि तीन चार माह से टीएसपीसी के उग्रवादी मनिका व हेरहंज थाना क्षेत्र में हो रहे विकास कार्यों में लेबी व धमकी देने का कार्य कर रहे हैं। एक साथ छह उग्रवादियों की गिरफ्तारी पुलिस के लिए बड़ी उपलब्धि है। उन्होंने कहा कि उग्रवादियों के खिलाफ अभियान जारी रहेगा। बेरोजगार युवक युवतियों के लिए आज रांची में लगेगा रोजगार मेला, तीस कंपनियां करेंगी नियुक्ति। राज्य के बेरोजगार युवाओं युवतियों को निजी क्षेत्र में नौकरी देने के उद्देश्य से निदेशालय नियोजन एवं प्रशिक्षण झारखंड रांची के तत्वावधान में आज यानी 30 मई को 10 बजे से शाम 4 बजे तक सरकारी आईटीआई परिसर हेहल में अवर प्रादेशिक नियोजनालय दंतोपंत ठेगड़ी रोजगार मेला 2022 का आयोजन किया जा रहा है। इस मेले में निजी क्षेत्र के 30 कंपनियां भाग लेने वाली है। इच्छुक उम्मीदवार जो पूर्व से निबंधित नहीं हैं वे अपने निकटतम नियोजनालय में अथवा W W W dot Rozgar dot Jharkhand dot G O V dot I N slash W W W dot N E S dot G O पर अपना निबंधन कराते हुए इसमें शामिल हो सकते हैं। इसमें शामिल होने वाले सभी युवाओं को अपने सभी मूल प्रमाण, उसकी एक छायाप्रति तथा बायोडाटा, दो पासपोर्ट साइज फोटो के साथ साक्षात्कार में उपस्थित होना है। जो उम्मीदवार पूर्व से निबंधित है उन्हें फिर से निबंधन कराने की आवश्यकता नहीं है, चूँकि नियोजनालय का किसी भी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं होगा। प्रधानमंत्री ने मैसूर और धनबाद हादसों पर जताया दुख, मुआवजे की घोषणा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को मैसूर और धनबाद में हुए हादसों पर दुख जताया है और मृतकों के परिजनों के प्रति संवेदना प्रकट की है। साथ ही प्रधानमंत्री ने दोनों त्रासदियों में जान गंवाने वालों के परिजनों के लिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष पीएमएन से अनुग्रह राशि की घोषणा की है। प्रधानमंत्री कार्यालय पीएमओ ने सिलसिलेवार ट्वीट कर कहा है कि कर्नाटक के मैसूर में हुए दर्दनाक हादसे से गहरा दुख हुआ है। मेरी संवेदनाएं उन परिवारों के साथ है जिन्होंने अपने परिजनों को खोया है। घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की प्रार्थना करता हूं। पीएमओ ने एक अन्य ट्वीट में कहा कि धनबाद में हुए हादसे में जनहानि अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण है। पीएमओ ने एक अन्य ट्वीट में कहा है कि धनबाद में हुए हादसे में जनहानि अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण है। शोक संतप्त परिवारों के प्रति मेरी गहरी संवेदना है। घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करता हूं। प्रधानमंत्री कार्यालय ने एक अन्य ट्वीट में कहा है कि प्रधानमंत्री ने मैसूर और धनबाद के त्रासदियों में जान गंवाने वालों के परिजनों के लिए पीएमएनआरएफ से दो लाख रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। घायलों को पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। रजरप्पा में आज होगा दामोदर महोत्सव का आयोजन, राज्यपाल होंगे मुख्य अतिथि। युगांतर भारती नेचर फाउंडेशन एवं दामोदर बचाओ आंदोलन की ओर से आज यानी 30 मई गंगा दशहरा के दिन रजरप्पा में देवनद दामोदर महोत्सव का आयोजन किया गया है। मां छिन्नमस्तिका मंदिर रजरप्पा में होने वाले समारोह के मुख्य अतिथि झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन होंगे। बताते चले कि मुख्य समारोह रजरप्पा में होगा। इसके अलावा झारखंड के अन्य चवालीस स्थानों पर दामोदर महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। बताते चले कि 30 मई की शाम यानी कि आज पाँच बजे से सवा सात बजे तक महोत्सव का आयोजन होगा। इस दौरान राज्यपाल नद पूजन, आरती और संगोष्ठी आदि में हिस्सा लेंगे। काफिले के साथ देवघर से गोड्डा आ रहे सांसद निशिकांत दुबे ने 50 गौवंशों को तस्करों से कराया मुक्त, चार गिरफ्तार। भाजपा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने सोमवार को गोड्डा जाने के दौरान पोड़ैयाहाट रोड पर तस्करी कर गौकसी के लिए ले जाए जा रहे 50 गौवंशियों को बचाया। उनकी सूचना पर पुलिस ने चार तस्करों को गिरफ्तार कर लिया है। करीब सात माह पहले दुमका में भी सांसद निशिकांत दुबे ने साठ गौवंशियों को पशु तस्करों से मुक्त कराया था। इसके अलावा दो तस्करों को भी पकड़वाया था। सांसद सोमवार दोपहर देवघर से गोड्डा आ रहे थे। उनको गोड्डा में कई कार्यक्रमों में भाग लेना था। उनका काफिला जब पोड़ैया हाट के हरियारी इलाके से आगे निकला तो रास्ते में बड़ी संख्या में गौवंशियों को हाँकते ले जा रहे पशु तस्करों पर उनकी नजर पड़ी। उन्होंने गाड़ी रोकी और तत्काल पोड़ैया हाट पुलिस को इसके बारे में जानकारी दी। सूचना मिलते ही थाना प्रभारी ताराचंद मौके पर पहुंचे और इसके बाद मवेशी ले जा रहे चार तस्करों को पुलिस ने पकड़ लिया। गौवंशियों को पुलिस ने इनके चंगुल से मुक्त कराया। झारखंड में नक्सलियों की बड़ी साजिश नाकाम, जंगल से पांच आईईडी बम बरामद। पश्चिमी सिंहभूम जिला पुलिस, कोबरा बटालियन व सुरक्षा बलों ने नक्सल प्रभावित टोंटो प्रखंड के तुम्बा हांका के जंगल व पहाड़ी क्षेत्र और गोइलकेरा थाना क्षेत्र के छोटा कुईड़ा मारादिरी मार्ग पर नक्सलियों द्वारा पुलिस व सुरक्षा बलों को निशाना बनाने के लिए लगाए गए आईईडी बम बरामद कर नक्सलियों के मंसूबे पर पानी फेर दिया है। इनमें बीस, बारह व छह केजी के एक एक व पाँच केजी के दो बम के अलावा बैटरी और तार भी पुलिस ने बरामद किया है। पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने बताया कि बरामद विस्फोटकों को बम निरोधक दस्ता द्वारा मौके पर ही नष्ट कर दिया गया है। आपको बता दें कि पांच माह में कुल 135 आईडी बम बरामद किए जा चुके हैं।
गुमला में डॉक्टर ने की दरिंदगी, नशे का इंजेक्शन देकर नाबालिग से किया दुष्कर्म, पुलिस ने भेजा जेल। गुमला जिले के घाघरा प्रखंड में रविवार को डॉक्टर ने नाबालिग को नशे का इंजेक्शन देकर दुष्कर्म किया है। पीड़िता द्वारा थाने में केस दर्ज कराने के बाद पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए आरोपी डॉक्टर सांसो सरजामा निवासी मंगलदेव लकड़ा उर्फ मंगलदेव उरांव को सोमवार को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। ये जानकारी एसडीपीओ मनीष चंद्र लाल ने दी है। प्रेम प्रसंग में युवक युवती के परिवारों के बीच मारपीट, प्रेमी की मौत। जामताड़ा के नारायणपुर थाना क्षेत्र के सिमला गांव में प्रेम प्रसंग में विवाद की एक घटना सामने आई है। दरअसल यहां दो पक्षों में देर रात जमकर मारपीट हुई, जिसमें प्रेमी युवक विष्णु मंडल को गंभीर चोट आई है, जिसके बाद उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां उसकी मौत हो गई। घटना के बाद इलाके में मातम पसरा हुआ है। बताया जा रहा है कि गांव के विष्णु मंडल के घर में शनिवार की देर रात जमकर मारपीट हुई, जिसमें दोनों तरफ से लोग चोटिल हुए। जानकारी के मुताबिक विष्णु मंडल का किसी लड़की के साथ प्रेम प्रसंग चल रहा था, जिसे लेकर दोनों पक्षों में विवाद था। बताया जा रहा है कि शनिवार देर रात प्रेमी युवक के घर में दोनों गुटों में जमकर मारपीट होने लगी, जिसमें विष्णु मंडल के सिर पर चोट लग गई, जिसके बाद उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां उसे बेहतर इलाज के लिए रेफर कर दिया गया था। परिजन उसे बोकारो ले गए, जहां उसने दम तोड़ दिया। मृतक के परिजनों ने बताया कि पहले लड़की वालों की तरफ से आकर धमकी दी जाने लगी, जिसके बाद पंचायत बैठी। इसके बाद शनिवार देर रात पुलिस की मौजूदगी में ही मारपीट किया जाने लगा, जिसमें विष्णु को गंभीर चोट लगी। इधर जामताड़ा के अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी ने बताया कि दोनों पक्षों की तरफ से लिखित आवेदन दिया गया है, उसके हिसाब से विधि सम्मत कार्रवाई की जाएगी। पुलिस ने बाइक चोर गिरोह का किया खुलासा, नाबालिग समेत तीन गिरफ्तार। चतरा जिले के टंडवा में पुलिस ने बाइक चोर गिरोह का खुलासा किया है। इस दौरान पुलिस ने नाबालिग समेत तीन आरोपियों को हिरासत में लिया है। नाबालिग को बाल सुधार गृह और अन्य को चतरा जेल भेज दिया है। वहीं पुलिस ने चोरी की बाइक को बरामद कर लिया है। दरअसल मिसरोल बाजार में बकरू निवासी जितेंद्र साव की स्प्लेंडर प्रो की चोरी 21 मई को की गई थी, जिसके बाद उन्होंने थाने में एफआईआर दर्ज कराया था। दर्ज की गई प्राथमिकी के आधार पर पुलिस ने टीम बनाकर छापेमारी की। बताया गया है कि नाबालिग पिछले साल बड़कागांव थाने से बाइक चोरी के आरोप में पकड़ा गया था। वहीं अभियुक्त अमित कुमार का धनगढ़ा चौक में बाइक गैरेज है, जो गाड़ियों की रीमॉडलिंग कर बेचता था। वही टंडवा के बिरबिर का रहने वाला है। वही अभियुक्त अमित कुमार का धनगढ़ा चौक में बाइक गैरेज है, जो गाड़ियों की रीमॉडलिंग कर बेचता था। वह टंडवा के बिरबिर का रहने वाला है। एक अन्य आरोपी मनोज कुमार यादव उर्फ मनोज यादव टंडवा के ही खरिका टोला जमुनिया टाण का निवासी है। लोहरदगा में डोभा में डूबने से महिला की मौत, पुत्री के साथ गई थी कपड़ा धोने। लोहरदगा के कुड्डू थाना क्षेत्र की जिंगी पंचायत के जोंजरो गांव में सोमवार को बेटी के साथ कपड़ा धोने व नहाने गई महिला अफसरी खातून सिराजुल अंसारी की डोभा में डूबने से मौत हो गई। पुलिस मामले की जांच कर रही है। थाना क्षेत्र में डोभा में डूबने की यह तीसरी वारदात है।
इकतीस तक भरे जाएंगे बीएड प्रथम सेमेस्टर के परीक्षा फॉर्म। जमशेदपुर वीमेंस यूनिवर्सिटी में बीएड के प्रथम सेमेस्टर की परीक्षा के लिए परीक्षा फॉर्म भरने की प्रक्रिया 31 मई तक चलेगी। इसके बाद पाँच सौ रुपये के फाइन के साथ छात्राएं 1 जून से 15 जून तक परीक्षा फॉर्म भर सकेंगे। इसके बाद एक बार फिर उन्हें परीक्षा फॉर्म भरने का मौका मिलेगा, लेकिन इस बार विलंब शुल्क 500 की जगह 700 रुपये कर दिया जाएगा। 700 रुपये का शुल्क चुकाकर छात्राएं 16 जून से 20 जून तक परीक्षा फॉर्म भर सकेंगे। हज यात्रियों का पहला जत्था रांची से कोलकाता के लिए रवाना, एक जून को जाएंगे मदीना। हज 2023 के सफर का आगाज हो गया है। झारखंड से हज यात्रा पर जाने वाले आजमीन ए हज का पहला जत्था सोमवार को रांची रेलवे स्टेशन से कोलकाता के लिए रवाना हुआ। राजधानी में एम्बार्केशन पॉइंट अचानक से हटा दिए जाने के कारण झारखंड के यात्रियों को कोलकाता से मदीना के लिए रवाना होना पड़ेगा। झारखंड के हज यात्रियों का पहला जत्था कोलकाता से एक जून को रवाना होगा। इसके तहत सोमवार की सुबह पाँच बज के चालीस मिनट पर इंटरसिटी एक्सप्रेस से झारखंड के हज यात्रियों को रवाना करने के लिए हज कमेटी के चेयरमैन विधायक इरफान अंसारी अपनी टीम के साथ रांची रेलवे स्टेशन पर मौजूद थे। उन्होंने हरी झंडी दिखाकर हाजियों को रवाना किया। अट्ठाईस सौ नवासी प्राथमिक शिक्षकों को विभिन्न ग्रेड में मिलेगी प्रोन्नति। जिले के प्राथमिक विद्यालय में कार्यरत प्राथमिक शिक्षकों को विभिन्न ग्रेड में प्रोन्नति मिलेगी। इसको लेकर जिला प्रशासन ने अट्ठाईस सौ नवासी शिक्षकों की वरीयता सूची जारी की है। बता दें कि शिक्षकों की नियुक्ति तिथि, विद्यालय में योगदान देने की तिथि और लोक सेवा आयोग की अनुशंसा पर नियुक्त शिक्षकों के मेधा क्रमांक के आधार पर अट्ठाईस सौ नवासी प्राथमिक शिक्षकों की वरीयता सूची बनाई गई है। बताते चले कि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इसी साल फरवरी में प्राथमिक शिक्षकों के हितों को लेकर आदेश जारी किए थे। इसके बाद 8 फरवरी को रांची व अन्य जिलों में प्राथमिक शिक्षकों की प्रोन्नति में विभिन्न प्रकार की गड़बड़ियों की जांच व आवश्यक सुझाव देने के लिए विभागीय समिति का गठन किया गया था। विभाग ने गठित विभागीय समिति से प्राथमिक शिक्षकों की प्रोन्नति से संबंधित विभिन्न समस्याओं की रिपोर्ट मांगी थी। हजारीबाग में मदर हैचरी में 14 लाख रुपए की लूटपाट। हजारीबाग डेमोटांड़ स्थित मदर हैचरी में हथियारबंद अपराधियों ने रविवार की रात भीषण डकैती की घटना को अंजाम दिया है। अपराधियों ने हैचरी कर्मियों को हाथ पांव बांधकर बंधक बनाया। इसके बाद करीब 14 लाख रुपए की लूटपाट की। पूर्व विधायक पर हमले के आरोप में दायर दूसरी चार्जशीट एनआईए ने दो नक्सलियों पर दायर की चार्जशीट। भीड़ में छिपकर बचाई थी गुरुचरण नायक ने जान। पूर्व विधायक गुरुचरण नायक पर हुए नक्सली हमले के मामले में एनआईए ने दूसरा पूरक आरोप पत्र दायर किया है। सोमवार को इस संबंध में जानकारी देते हुए एनआईए के प्रवक्ता ने बताया है कि प्रतिबंधित भाकपा माओवादी आतंकवादी समूह के दो सशस्त्र कैडर 25 वर्षीय तिवारी बांकिरा उर्फ साका और 20 वर्षीय सदन कोरहा उर्फ साजन के खिलाफ शनिवार को एनआईए की अदालत में आरोप पत्र दायर किया गया है। आरोपियों के खिलाफ भारतीय पैनल संहिता और गैरकानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम की कई धाराओं के तहत आरोप पत्र दायर किया गया है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के प्रवक्ता ने बताया है कि इन्हें बंकिरा को 30 नवंबर को गिरफ्तार किया गया था, जबकि कोरहा 13 फरवरी से हिरासत में लिया गया था। आरोपी पश्चिमी सिंहभूम जिले के रहने वाले हैं।
रुक्का डैम के किनारे बनेगा टूरिज्म कॉम्प्लेक्स, जमीन चिन्हित करने का डीसी ने दिया निर्देश। रांची डीसी राहुल कुमार सिन्हा ने 29 मई सोमवार को भारतमाला परियोजना के अंतर्गत गोला और मांझी सेक्शन का निरीक्षण किया। निरीक्षण के क्रम में सबसे पहले वे चारू मौजा पहुंचे, जहां उन्होंने सड़क निर्माण कार्य देखा। इसके बाद निर्माण कार्य ससमय पूरा जो है कराने के लिए प्रोजेक्ट डायरेक्टर भारतमाला एवं संबंधित अधिकारी को आवश्यक निर्देश दिए। उन्होंने कहा है कि जल्द से जल्द कार्य पूरा होने की दिशा में कार्य करें। बुनकर एक पवित्र पेशा, सरकार इनकी समस्याएं समझे और सुलझाए। बंधु तिर्की दूसरे पेशों की तरह बुनकर भाइयों का कार्य केवल रोजी रोटी कमाने या गुजर बसर का माध्यम नहीं है, बल्कि यह एक जरिया है, खूबसूरत हुनर है, लेकिन इससे भी आगे यह इंसानियत को और हमारी इज्जत आबरू को ढकने का माध्यम है। ये बातें झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की ने 29 मई सोमवार को इरबा में आयोजित हाजी अब्दुल रजाक अंसारी हैंडलूम कॉम्प्लेक्स में भारत जोड़ो के तहत बुनकरों की बैठक में कही। उन्होंने कहा कि भारतीय जीवन पद्धति में बुनकरों का महान योगदान है और उनके बिना न केवल हमारा इतिहास अधूरा है, बल्कि हमारा जो है आर्थिक तंत्र भी कमजोर हो जाएगा।